वेलकम दोस्तों, आज वीडियो में जानने वाले हैं सेंट्रल स्प्लिट एसी के बारे में। जी हाँ, अभी तो आपने मिनी स्प्लिट एसी सुना देखा रहेगा, बट यह जो है सेंट्रल स्प्लिट कहा जाता है। योर कंपनी है, आप देख सकते रहेंगे। इसमें जो है योर कंपनी है, दो कंप्रेसर है और इसका पाइप सक्शन और डिस्चार्ज। सक्शन पाइप जैसा कि हम लोग जानते हैं मोटा रहता है, इंसुलेटेड रहता है, इसका पहचान नहीं रहता है। डिस्चार्ज रहता है नॉर्मल रहता है, पतला रहता है। नीचे देख सकते रहेंगे, नीचे सक्शन है, ऊपर डिस्चार्ज चेक करने के लिए दिया हुआ है। आ, इसके अंदर देख सकते रहेंगे यहाँ पे कैच ऑल का जो है फिल्टर लगा हुआ है, सी थ्री जीरो सेवन का है। ये साइड ग्लास है जिससे हम आईडी कर सकते रहेंगे सिस्टम में गैस है या नहीं है, या फुल है या क्या कुछ प्रॉब्लम है। ये योर कंपनी का है। अभी तक हमने आपको कैरियर का इसके पहले पैकेज ऐसी दिखाया था, बट यहाँ पे आपको दो मॉडल का देखने में तो सेम ही यूनिट लगेगा, बड़ा लगेगा, बारह टन का, पंद्रह टन का Package unit सेंट्रल स्प्लिट है। बट यह जो है नॉर्मली ये आप कह सकते रहेंगे स्प्लिट ही, बट ये सेंट्रल स्प्लिट है, DX टाइप है। ये DX का जिसे कहते कहते हैं ना, DX एक्स यू या अडक्टेबल एसी है, तो ये योर कंपनी का वो मॉडल का है। ये जो हमारा बड़े बड़े सिस्टम जो मॉल में हो गए, मार्केट में हो गए, लगाया जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं कि अभी ये चल रहा है, सक्शन पाइप देख सकते रहेंगे, शूटिंग जमा हुआ है, ठंडा है, चिल है, नॉर्मल एसी रहता है। यहाँ पर देख सकते रहेंगे फैन, दो फैन लगा हुआ है। आप कैपेसिटी का अंदाज़ा भी लगा सकते रहेंगे हिसाब से कितना बड़ा है ये सेंट्रल स्प्लिट है। और ये देख सकते रहेंगे स्मोक के लिए, एग्जॉस्ट के लिए है, फ्रेश एयर के लिए है। ये जो बड़ा बड़ा रूट दिख रहा है आपको, ये देख सकते रहेंगे ये। आ, इसका कंट्रोल पैनल वगैरह आगे जानेंगे, देखेंगे। आ, और हम देखने देखते हैं, आप देख सकते रहेंगे कुछ मॉडल का एसी। ये जो है डिफ्रीजर बड़े बड़े जो रहते हैं, कोल्ड स्टोरेज टाइप रहते हैं, स्टोर रूम हो गया, वहाँ पर ये चीज़ यूज किया जाता है स्टोरेज वगैरह के लिए। आउटडोर में या फिर बहुत से इंपॉर्टेंट जो सर्वर वगैरह रहते हैं वहाँ पर यूज किया जाता है। आप देख सकते रहेंगे ये सिर्फ हमारा कंडेंसर यूनिट है, कंडेंसर है, कंडेंसर हीट एक्सचेंजर कहा जाता है कि आप देख सकते रहेंगे सब पाइपिंग दो यूनिट लगा हुआ है। इसको हम नज़दीक से आपको दिखाते हैं इसमें क्या है, मॉडल वगैरह भी दिखाएंगे। अगर आप इस सब के बारे में, कंट्रोल्स के बारे में, रिपेयरिंग के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो हमसे जुड़े रहें। हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने में जो बेल आता है ऑल नोटिफिकेशन आता है उसे ऑन जरूर करें। यह पाइप गर्म है और ये नॉर्मल ठंडा है। नीचे से हमारा कंप्रेसर से पाइप आ रहा है और ऊपर से हमारा जो है नॉर्मल रिटर्न हो रहा है, हीट हीट निकल के जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते रहेंगे यहाँ फैन तीन स्पीड फैन लगा हुआ है, छः फैन के लिए। इसका मॉडल देखा जाए तो एल यू वी ई देख सकते रहेंगे, यहाँ पे V A Italy made in Italy का है। और मॉडल वगैरह डिटेल्स में देख सकते रहेंगे। ये आगे हम ज़्यादा कुछ नहीं दिखा रहे, बस एक ब्लॉगिंग टाइप पर रिव्यू दिखा रहे हैं, करा रहे हैं किस तरह से मॉडल एसी रहता है।
कितना बड़ा है आप देख सकते रहेंगे। ये स्पीड जो है इसका वेरिएबल स्पीड रहता है, नॉर्मल स्पीड इसका कंट्रोल किया जा सकता रहेगा। यहाँ पर हीट के हिसाब से, एम्बिएंट टेम्परेचर के हिसाब से। यहाँ पे छः फैन लगा हुआ है, देख सकते रहेंगे ये छः फैन लगा हुआ है। थोड़ा हाइट पे है इसलिए हम आपको नहीं दिखा पा रहे हैं, थोड़ा हाइट पर है होने की वजह से। आप कैमरा हम ऊपर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखता है। ये छः फैन लगा हुआ है, इसमें से फ़ैन का स्पीड जो रहता है, एम्बिएंट गर्मी जो है बहुत ज़्यादा है तो सभी फ़ैन फुल लोड पर वर्क करेगा, नहीं है तो कम लोड पर वर्क करता है। इसमें से कोई भी स्पीड कम हो जाता है इसका, आ, बंद नहीं होता है, स्पीड कम हो जाता है। हम देख सकते रहेंगे यहाँ पे एल यू वी कंट्रोल्स नाम दिया हुआ है। ये और भी बहुत से अलग अलग कंपनी के बहुत से मॉडल के कंपनी की बनाती हैं, ये यूनिट जो बनाती हैं, स्पेशली हमारा कोल्ड स्टोरेज हो गया या फिर डिफ्रीजर हो गया, ब्लास्ट टाइप हो गया है, और सब में यूज किया जाता है। आ, ये वीडियो हमारा बनाने का मकसद यही था, आ, जो लोग आउट ऑफ कंट्री आना चाहते हैं या फिर कोर्सेज कर रहे हैं, वो लोग जान सके, देख सके, सीख सकें किस तरह से एसी रहता है, कौन कौन से मॉडल टाइप्स के रहते हैं। आप देख सकते रहेंगे यहाँ पर भी इसका पैनल पाइप वगैरह देख सकते रहेंगे, एक इन होता है एक आउट होता है, कितना मोटा है पूरा जो है सिर्फ हमारा हीट एक्सचेंजर है, यानी कि आउटडोर है, कंडेंसर है, इसका कंप्रेसर, ऑपरेटर, फ्रीजर जो भी है वो इंडोर में लगा हुआ है। आ, उसके बाद आप देख सकते रहेंगे, आपको और भी दिखाते हैं इसके अंदर जो अभी तो आपने स्प्लिट एसी दिखाया, सेंट्रल स्प्लिट दिखाया, अभी उसके बाद देख सकते रहेंगे नॉर्मल हमारा स्प्लिट टाइप है। जैसे ये मॉडल का से हमारा पैकेज एसी भी आता है, बट पैकेज एसी और उसमें दोनों हम डिफरेंस दिखाते हैं, आपको मालूम चलेगा। आप देख सकते रहेंगे ये जो एसी है इसके अंदर हमारा पाइप जो है यहाँ से निकल करके ये ऑपरेटर में जा रहा है, बट ये जो देख सकते रहेंगे पैकेज है, इसका मॉडल आप देख सकते रहेंगे, ये भी योर कंपनी का ही है, मॉडल D M three zero zero C zero zero seven दिया हुआ है। तो आप स्टॉप करके पढ़ सकते रहेंगे, देख सकते रहेंगे, क्योंकि हमारे पास थोड़ा टाइम कम था इसलिए ज़्यादा नहीं लिए मॉडल डिटेल्स में। बट आप रिव्यू करना चाहते हैं तो आप देख सकते रहेंगे। ये सब का आगे जो है आगे जो है मैं वन बाई वन पार्ट में जानने वाले हैं, इसका कंट्रोल्स के हर एक चीज़ में जानने वाले हैं, सीखने वाले हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें जो बेल आता है ऑल नोटिफिकेशन आता है उसे ऑन जरूर करें, जैसे कुछ भी इस तरह से वीडियो बनाए आपके पास भेज सके और आप भी जान सके, देख सके, सीख सके। अभी आप आगे आप देख सकते रहेंगे ये डक्ट है, आप देख सकते रहेंगे ये जो बड़ा दिख रहा है ये आपको स्टील करेगा, ये डक्ट है, ये पैकेज एसी जिसमें हमारा डक्ट आउटडोर में ही लगा हुआ है, ये पैकेज एसी है जिसमें हमारा सिर्फ आउटडोर से हमारा इंडोर में पाइप जा रहा है, पाइप वगैरह जा रहा है, वो सेंट्रल स्प्लिट है, DX unit कर सकते रहेंगे। आप देख सकते हैं इसका पाइप वगैरह हमारा आउट नहीं हो रहा है, यहाँ पर सिर्फ डायरेक्ट हमारा डक्ट कनेक्ट हुआ है। इसमें दो पार्ट है, एक ऑपरेटर रहता है, एक कंडेंसर रहता है। ये हमारा कंडेंसर साइड का है। इसमें जो हमारा कंप्रेसर, इवापोरेटर, ब्लोअर सब कुछ यहीं पर रहेगा। इंडोर में सिर्फ हमारा इंडोर में सिर्फ हमारा हवा जाएगा, थर्मोस्टेट रहेगा, बस रहता है। बाकी सब जो है पैकेज एसी रहता है, सब आउटडोर में ही रहता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये भी हमारा योर कंपनी का ही, टोटल योर कंपनी का ही है। तो आप नेक्स्ट टाइम में जो हम सबका कंट्रोल्स के बारे में जानेंगे, देखेंगे, सीखेंगे। कुछ फॉल्ट है, प्रॉब्लम है, एरियर है, कुछ इस तरह से ट्रबल शूट है, तो वन बाई वन उस तक उस सब के बारे में जानने सीखने वाले हैं, कंट्रोल्स के बारे में। ये पैकेज एसी है, देख सकते हैं, ये हमारा डक्ट लगा हुआ है, ये पैकेज एसी जिसमें हमारे इसके पहले मैंने दिखाया एसी पाइप पकड़ के दिखाया था, इसी से हमारा पाइप आउट हुआ था। जिसमें पाइप आउट हुआ रहेगा वो हमारा पैकेज एसी नहीं, वो central split ductable D X AC कहा जाएगा, माना जाएगा। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, हमारे साथ हमारे साथ सब्सक्राइब करें, वीडियो का फीडबैक दीजिए, आपको कुछ जानकारी मिला, देखने को मिला, समझने को मिला या नहीं मिला। आज आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.